हेलो एवरीवन, वेलकम अगें टू लन्वरिदेतिमन, तो देखिए आज हम करने वाले हैं सैवन्थ क्लास का चैप्टर नमबर एट, आजादी से पूर्व राजिस्थान में सामाजिक सैक्षिनिक सुधार, तो चैप्टर मैंने आप लोगों को अच्छे से पढ़ा दिया थ है, तो वो ये कोशन अंसर सीरी जो हैं अच्छे से याद करिए, साथ में चलिए वीडियो बार बार देखिए, जिससे कि आपको याद हो जाएं, कोशन अंसर पूरा चैप्टर जो हैं कवर करते हैं, कोशन वन देखिए, आजादी से पूर्व राजिस्थान में कौन सी कू प्रथाएं चल रही थी, तो सती प्रथा, डाकन प्रथा, बाल विवाह, दास प्रथा, ऐसी जो को प्रथाएं थी, समाज में चल रही थी, 1829 इसवी में सती प्रथा के बुरुद्ध कानून किनके प्रयासों से बना, तो राजा राम मोहन राय के प्रयासों से बना था, और यह कानून लाड विलियम बेंटिंग ने बनाया था, ठीक है, 1829 इसवी में लौर्ड विलियम वेंटिंग के द्वारा कानून बना कर सती प्रथा को गैर कानून इगोशित किया गया, थार्ड कोशन है, राजिस्थान की किस रियासत ने सर्व प्रथम सती प्रथा निशेद कानून पारित किया, राजिस्थान की किस रियासत ने सर्व प्रथम कन्यावद पर प्रतिवंध लगाया, तो सबसे पहले कोटा रियासत ने कन्यावद को गैर कानून इगोशित किया, और इसके बाद कोटा के बाद बीका नेर, जोधपूर, जैपूर, उदैपूर और अलवर राजियों ने भी इस प्रथा को गैर कानूनी घोसित किया तो याद रखेंगे सबसे पहले कोटा रियासत ने कन्यावद पर प्रतिवंद लगाया और सती प्रता के बारे में मैंने आपको बताया कि सबसे पहले जैपूर रियासत ने कानून महापारित किया राश्ट्री इस्तर पर बाल विवाह रोकने के लिए किसने आवाज उठाई तो यहाँ सबसे पहले स्वामी दयानन स्वरुस्यती ने आवाज उठाई थी तो बाल विवा क्या होता था जिसमें जो बे मेल कन्या और पुरुष का विवा होता था यानि कि बड़ा जो पुरुष होता था और कन्या होती थी तो उसका विवा कर दिया जाता था एक तरीके से अनमेल विवा होता था तो ये प्रथाएं जो थी वो राजिस्थान में चल तो यहाँ पर बाल विवा निशित कानून बनाया था अलवर्ज लेने 10 दिसंबर 1903 इसवी में दाज प्रथा को और किस नाम से जाना जाता था तो इसे हाली और चाकर इन दोनों नामों से जाना जाता था ठीक है दाज प्रथा को समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने चार्टर अधिनियम कब पारित किया तो इसे समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने 1833 इसवी में चार्टर अधिनियम द्वारा इसे समाप्त किया था तो मैंने आपको बताया था कि डाकन प्रथा क्या होती है इसमें जो कुछ इस्त्रियां होती है उन पर डाकन होने का आरोप लगाया जाता है और फिर उन्हें मारा जाता है तो मेवार और कोटा राज्य में डाकन प्रथा का प्रिसलन सरवाधिक था यह एक तरीके का क्या था अंदविश्वास ही था डायन प्रथा पर रोक किसने लगाई तो डाकन प्रथा बोले या डायन प्रथा बोले एक ही बात है इस पर रोक लगाई थी 1853 इसवी में एजीजी ने ठीक है राजपुताना एजीजी यानि एजेन्टू गवर्णर जनरल तो इन्होंने इसे अमानविय प्रथा बताते हुए इस पर प्रतिवन लगाया था और जो रियासत के शाशक थे उन पर दवाब बनाया कि ये प्रथा जो है वो रोकी जाए नेक्स्ट देखिए कुशन 11 है ब्रिटिस सरकार ने उन्नीसवी सताब्दी से पहले की सिक्षा को किस नाम से संबोधित किया तो इसे देशी सिक्षा यानि इंडिजीनियस एल्यूकेशन इस नाम से संबोधित किया जिसे हम देशी सिक्षा भी कहते हैं राजेस्थान में आधुनिक सिक्षा का प्रथम स्कूल कहां और कब खोला गया तो यह स्कूल खोला गया अजमेर में याद रखेंगे राजेस्थान में पहला स्कूल जो की आधुनिक सिक्षा का था अजमेर में 1819 इस्वी में खोला गया था राजे स्थान में कब अंग्रेजी भासा राज्य की भासा बना दी गई तो अंग्रेजी भासा को राज की ये भासा जो है बनाया गया 1835 इस्वी में नेक्स्ट दिखिए उन्नीसवी सताब्दी में किस रियासत को छोड़ कर सभी में अंग्रेजी सिक्षा प्रारंब हो चुकी थी उन्नीसवी सताब्दी के दौरान किस रियासत को छोड़ कर सभी रियासतों में अंग्रेजी सिक्षा जो है वो प्रारंब कर दी गई तो राजपूत शाषकों, रियासतों के शाषकों, उनके राजकुमारों, पुत्रों के लिए अंग्रेजी सिक्षा जो है वो अलग से इनका प्रवंधन जो है वो किया गया तो सन 1872 इसवी में जो वाय सराय थे लौड मेयो, इन्होंने अजमेर में मेयो कॉलेज की इस्थापना की थी, ठीक है राजिस्थान विद्या पीट संस्था की स्थापना कब हुई 21 अगस्त 1937 को हुई किसने की पंडित जनारधन राय नागर ने तो इसमें सभी के लिए सिक्षा ऐसा उद्देश्य रखा गया एक्जाम में पूछा गया है कि राजिस्थान विद्यापीट संस्था जो है इसका क्या उद्देश्य था तो इसका उद्देश्य था सभी को सिक्षा मिल सके राजिस्थान में मिशन रिसंस था कन्या वर्ना कुलर स्कूल कब प्रारंब किये गए राजिस्थान में मिशन रि पुसकर अजमेर में सबसे पहला कन्या स्कूल खोला गया कहां राजिस्थान में। आदिवाशियों का मसीह और बागड का गांदी के नाम से किसे जाना जाता है। तो मैंने कई बार आपको ये चीज़ बताई है कि बागड का गांदी भोगी लाल पांडिया को कहा जाता है। भोगी लाल पांडिया का जन्म कब और कहां हुआ। तो इनका जन्म 1904 इस्वी में डुंगरपुर में हुआ था। और इसी वजय से इनको बागड का गांदी कहा जाता है। तो जहां पर बच्चे भी पढ़ सकें, उनके लिए पाटशाला की इस्थापना की, और बागड सेवा मंदीर की इस्थापना किसने की भोगी लाल पांडियान है। ठीक है जो पाट साला उन्होंने खोली थी यही जो है आगे चलकर बागर सेवा मंदिर के नाम से प्रसिद्ध होती है नाना भाई खाट और सेंगा भाई का सम्मंद किस जिले से है। नाना भाई खाट जो कि भील है और सेंगा भाई. इनका सम्बंध किस जिले से है तो इनका सम्बंध तूंगरपुर जिले से है. तो जम मैंने आप लोगों को किसान आंदोलन पढ़ाया था, तो वहां पर भी मैंने उनकी चर्चा की थी. ठीक है कि नाना भाई कार्ड जो है वो भीलों को सिक्षित करने का कदम उठाते हैं पाटशाला खोलते हैं और सेंगा भाई जो है यहाँ पर अध्याबक रहते हैं पुलिस ने किस विध्याले को बंद करवाने के लिए नाना भाई की हत्या कर दी थी तो राजिस्थान में डुंगरपुर राज्य में जन जागरती सेवा संग द्वारा जो पाटशाला खोली गई थी तो इसे पुलिस ने बंद करवाने के लिए नाना भाई की हत्या कर दी थी तेरह वर्षी है भील भालिका जो अपने सिक्षक को बचाने के लिए सहीद हुई थी तो उसका नाम था काली बाई तो काली बाई एक छात्रा थी जो की अपने अध्यापक को बचाते हुए सहीद हो जाती है तो आज हम यहीं तक करेंगे हमने 24 कोशन किये हैं चैप्टर 8 के और इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में 25 कोशन तक करेंगे और आपका यह चैप्टर भी कम्प्लीट हो जाएगा तो बार-बार मैं यह चीज बोलती रहती हूँ कि आप लोग इनको बार-बार पढ़िए बार-बार वीडियो को सुनिए ताकि यह चीज़ें आपको और भी अच्छे तरीके से क्लियर हो सकें कोई भी ट्रिक नहीं होती है इनकी इनको बार-बार देखना ही पड़ता है और इनको बार-बार सुनना भी पड़ता है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए थैंक यू